Yes, Ready, 3, 2, 1, शुरू योग प्राचीन भारतिय परंपरा एवं संस्क्रती की अमुल्य देन है विराम योग का शाब्दिक अर्थ जोड़ना या मिलाना होता है विराम योग शरीर एवं मन विचार एवं कर्म मानव एवं प्रक्रती के मद्य समंजस्य स्थापित करता है विराम इसे शरीर मस्तिश्क और आत्मा के सन्योजन के रूप में देखा जा सकता है विराम लक्षय के रूप में योग उच्चतम इस्तर पर वक्तित्व के एकी करण को दर्शाता है विराम उपचार के सर्वातिक शक्तिशाली औसदी रहित तंत्रों में योग महत्वपून है विराम योग मानसिक इस्तर पर मनुश्य को एकागरता सांती और संतोश के साथ ससक्त बनाता है विराम योग के माध्यम से हम एक बहतर रोग प्रतिरक्षा तंतर तयार कर सकते हैं इसमें सामान्य प्रतिरक्षा की समूचित मात्रा के साथ स्वस्थ होने की उर्जावान अनुभूती भी शामिल है विराम पैरा योग की इसी महत्ता को हित कर बताते हुए प्रधान मंत्री स्री नरेंदर मोदी ने 27 सितंबर 2014 सयूक्तराष्ट्र महसबा के उन्सित्रवे सत्र के संबोधन में अंतराष्ट्य योग दिवस मनाने का प्रस्ताव रखते हुए यह कहा की योग की मदद से हम जलवायू परिवर्तन जैसे खत्रे से भी निपट सकते हैं विराम उनकी यह पहल रंग लाई और किसी दिवस प्रस्ताव के लिए सबसे कम समय लेते हुए 90 दिन के भीतर 11 दिसंबर 2014 को सयूंक्त राष्ट्र महसबा के 117 सदश्यों ने रिकोर्ड 177 समर्थक देश्यों के साथ 21 जून को अंतर राष्ट्रिय योग दिवस मनाने का प्रावधान सर्व समत्ती से अनुमोदित किया विराम महसबा ने अपने अनुमोदन में बारत की इस परंपरा को स्विकार किया कि योग स्वास्थिय एवम कल्यान के लिए एक संपून द्रिष्टी कोण प्रदान करता है विराम योग जीवन के सभी पहलूँ में सामजस्य बिठाता है विराम इसलिए योग बीमारे की रोकधाम स्वस्थ शरीर और जीवन सैली संबंदी कई विकारों के परबंधन के लिए जाना जाता है विराम पैरा आयूश मंत्राले द्वारा प्रधंबार 21 जून 2015 को राजपत नई दिल्ली में योग दिवस का सफल आयोजन किया गया विराम 36,000 प्रतिभागियों के साथ सबसे बड़ा योग सत्र तथा एक ही योग अभ्यास सत्र में सरवाधिक 84 देशों के नागरिकों की प्रतिभागिता उस दिन ये दो गिनीज विश्व रिकोर्ड बने विराम आयूश मंत्राले द्वारा संपूर्ण देश को योग की सिक्षा देने के लिए कई योजनाएं एवं कार्य करम शुरू किये गए विराम विद्यालेई इस्तर पर भी पाठे करमों में योग विशे को शम्मिलित कर विद्यारती को योग का महत्व बताने आवर इश्की सिक्षा देने के परियास किये जा रहे हैं विराम पैरा जिस समय विश्व के अनेक राष्ट्र सब्यता का निर्मान कर रहे थे उस समय विश्व गुरू के रूप में सूशब्य एवमशू संस्कृत बारत की गौरवशाली सब्यताएं समूचे विश्व में लहरा रही थी विराम इसी भारत के तपस्वियों ने विश्व कल्यान के लिए योग जैसी अमुल्य भेंट विश्व को दी विराम इसकी उत्पत्ती शुक प्राप्त करने और दुखों से छुटकारा पाने की विश्व व्यापी इच्छा के कारण ह हुई विराम शुरूती परंपरा के अनुसार भगवान सिव योग विद्या के प्रथम आदी गुरु है विराम हजारों हजार वर्सपूर्व हिमाले में कांती सरोवर के किनारे उन्होंने योग का गूड ज्यान पौरानिक सब्त रिश्यों को दिया था विराम इन रिश्यों ने बाद में इस योग का अमुल्य ज्यान पूरे विश्व में प्रसारित किया विराम भारत भूमी ही वह स्थान है जहां योग की विद्याएं पूरी तरह आलोकित हुई विराम पैरा योग साधनों में यम नियम प्रणायाम आसन निद्रा सर्थसंग ध्यान आदी साधनाओं का अभ्यास अत्यदिक होता है विराम योग का सुववस्तित उल्लेक पतंजली के योग दर्शन में मिलता है विराम वर्तमान में विबिन संपरदायों दर्शनों धर्म गुरुओं परंपराओं आदी के चलते योग की भिन भिन विधाओं और पाट सालाओं का मार्ग प्रसस्त हुआ है विराम आज विश्व ने योग को विज्ञान की शैली के रूप में स्विकार कर लिया है विराम आधुनिक विद्वान योग के विशे पर विश्व की सभी संस्कृतियों में समानता मिलने पर अचंबित है विराम पास्चात्य संस्कृति भी इसे वैज्ञानिक व्यायाम की एक शैली के रूप में स्विकार कर रही है विराम योग का परियोग आंतरिक विज्ञान के रूप में किया जाने लगा है पूर्ण विराम